This video is for educational purpose. Everything you will listen in this video is taken from the internet or any book or any documentary which is available for public. Hello दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है आकाश और आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है Kahani Crime Ki चैनल पर। उम्मीद करता हूं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज की कहानी क्राइम से थोड़ी हटकर और रहस्यमयी है। कहानी एक ऐसे रहस्यमयी तहखाने या कहें कि ऐसी कब्र की है जिसके अंदर आज से तकरीबन दो सौ साल पहले जो कुछ भी हुआ वो बहुत ही चौंकाने वाला था। ये कहानी Barbados से है। Barbados उन देशों में से एक देश है जिन्हें मिलाकर वेस्ट इंडीज़ बना है। वेस्ट इंडीज़ ऐसे देशों का समूह है जो अपने क्रिकेट, अपने खाने पीने और नाचने गाने के लिए बहुत मशहूर है। मगर इसी वेस्ट इंडीज़ के एक देश Barbados की ज़मीन के अंदर एक ऐसा राज दफन है जो आज तक लोगों को हैरान करता है। और ये राज जानने के लिए आपको कहानी में आज से दो सौ साल पीछे यानी उन्नीसवीं सदी में जाना होगा। उस वक्त दुनिया के लगभग हर देशों की तरह Barbados के ऊपर भी अंग्रेजों का शासन था और इंग्लैंड से आकर बहुत सारे अंग्रेज अपने परिवार के साथ Barbados में ही बस गए थे। उन्हीं परिवारों में से एक परिवार था चेस परिवार। उस परिवार के जो मुखिया थे उनका नाम था Thomas Chase और वो ब्रिटिश आर्मी में कर्नल थे। Colonel Thomas Chase जो थे वो बहुत ही क्रूर और गुस्से वाले इंसान थे और वो Barbados के लोगों पर जिनको वो गुलाम बनाकर रखते थे उनके ऊपर बहुत ही अत्याचार करते थे, जिसकी वजह से वो वहाँ पर बहुत ही बदनाम थे और लोग उनसे नफरत करते थे। उस वक्त जो भी शख्स बहुत रईस और पैसे वाला होता था वो कब्रिस्तान में एक परमानेंट कब्र खरीद लेता था ताकि जब भी उसके परिवार या उनके रिश्तेदारी में कोई मरे तो उन लोगों के ताबूत उस कब्र में दफनाया जा सके। और ये कोई नॉर्मल कब्र नहीं होती थी, बल्कि ज़मीन के नीचे पूरा एक तहखाना टाइप होता था। Colonel Thomas Chase जो थे वो भी बहुत अमीर और रईस थे, इसलिए उन्होंने भी साल अठारह सौ सात में Barbados के ओस्टिन्स इलाके में एक कब्र खरीदी। ये कब्र Christ Church Parish Church के बगल में जो कब्रिस्तान है वहां पर मौजूद थी और ये कब्र जमीन के नीचे तीन पॉइंट सात मीटर गहरी और दो मीटर चौड़ी थी। जब Colonel Thomas Chase ने वो कब्र खरीदी तो उस वक्त उस कब्र के अंदर पहले से ही एक लकड़ी का ताबूत मौजूद था और वो ताबूत मिसिस Thomasina Goddard नाम की एक औरत का था, जो कि उस परिवार की औरत थी जिससे कि Colonel Thomas Chase ने वो कब्र खरीदी थी। मिसिस Thomasina Goddard को उसी साल जुलाई अठारह सौ सात में ही उस कब्र में दफनाया गया था, इसलिए Thomas Chase ने उस ताबूत को उसी कब्र में रहने दिया। और क्योंकि अब जो उस कब्र के नए मालिक थे वो Thomas Chase थे, इसलिए उन्होंने उस कब्र पर नया नाम लिखवाया और वो नाम था the chase vault. मगर इस कब्र को खरीदने के कुछ वक्त बाद ही फरवरी अठारह सौ आठ में Thomas Chase की दो साल की बेटी Mary Anne Chase की मौत हो जाती है। मौत के बाद मैरी के शरीर को एक लेड के ताबूत में रखा जाता है। लेड जो है वो एक मजबूत मेटल होता है और इसका बना ताबूत लकड़ी के ताबूत के मुकाबले बहुत मजबूत और वजनी होता है।
खैर, मैरी के शरीर को ताबूत में रखने के बाद उसे उस कब्र के पास ले जाया गया। फिर छह सात लोगों ने मिलकर उस कब्र के ऊपर जो पत्थर था, जो कि लगभग पाँच सौ किलो से ऊपर का था, उसे हटाया। उसके बाद मैरी के ताबूत को नीचे कब्र में ले जाकर रख दिया गया और वापस उस कब्र को पत्थर से बंद कर दिया गया। इसके तकरीबन चार साल बाद जुलाई अठारह सौ बारह में Thomas Chase की एक और बारह साल की बेटी Dorcas Chase की भी मौत हो जाती है। उसके बाद डॉर्कस के शरीर को भी एक लेड के ताबूत में रखकर उसी कब्र में दफना दिया जाता है जिसमें कि चार साल पहले उसकी छोटी बहन को दफनाया गया था। अब उस कब्र में कुल तीन ताबूत हो चुके थे। एक Thomas Chase की छोटी बेटी Mary Anne Chase का ताबूत, एक Thomas Chase की बड़ी बेटी Dorcas Chase का ताबूत और एक मिसेस Thomasina Goddard का ताबूत जो कि पहले से ही उस कब्र में मौजूद था। इसके बाद सिर्फ एक महीना ही और बीता और अगस्त अठारह सौ बारह में Colonel Thomas Chase की भी मौत हो गई। उसके बाद उनकी बॉडी को भी एक मजबूत लेड के ताबूत में रखा गया। Thomas Chase जो थे वो बहुत ही हट्टे कट्टे इंसान थे और ऊपर से लेड का भारी ताबूत, तो दोनों को मिलाकर Thomas Chase के ताबूत का जो कुल वजन था वो तकरीबन एक सौ नौ किलो हो गया था और उनके ताबूत को उठाने के लिए आठ लोगों की जरूरत पड़ी। उसके बाद उनका ताबूत कब्रिस्तान लाया गया। मगर जब Thomas Chase के ताबूत को दफनाने के लिए उस कब्र का पत्थर हटाया गया और लोग नीचे कब्र में गए तो उनके होश उड़ गए। उन्होंने देखा कि जो तीन ताबूत उस कब्र में पहले से रखे गए थे वो इधर उधर बिखरे पड़े हैं। Thomas Chase की छोटी बेटी Mary Anne Chase का ताबूत कब्र के कोने में उल्टा पड़ा हुआ है और बाकी के दोनों ताबूत भी अपनी जगह से हिले हुए हैं, जबकि सिर्फ एक महीने पहले ही इन तीनों ताबूतों को उस कब्र के बीच में जमीन पर सीधा रखा गया था। मगर फिर खैर इन ताबूतों को वापस अपनी जगह पर सही से रखा गया और फिर Colonel Thomas Chase के ताबूत को भी उस कब्र में रखकर कब्र को पत्थर से बंद कर दिया गया और अब उस कब्र में कुल मिलाकर चार ताबूत दफन थे। पर कब्र के अंदर ताबूतों का इधर उधर होना, इस चीज़ ने लोगों को बहुत चौंकाया। शुरुआत में तो लोगों को लगा कि ये किसी गुलाम का काम है, क्योंकि Colonel Thomas Chase जिस तरह अपने गुलामों पर अत्याचार करते थे तो हो सकता था कि किसी गुलाम ने गुस्से में आकर बदला लेने के लिए उन ताबूतों के साथ बदसलूकी की हो। मगर ये किसी एक इंसान का काम नहीं हो सकता था, क्योंकि उस कब्र पर जो पत्थर रखा था उसे हटाना तो क्या, उसे हिला पाना भी एक आदमी के बस की बात नहीं थी। इसके बाद इसके ऊपर तफ्तीश भी की गई और कई लोगों को उठाकर पूछताछ की गई, मगर कोई फायदा नहीं हुआ। इसके बाद चार साल और बीत गए और साल अठारह सौ सोलह आ गया। सितंबर अठारह सौ सोलह में उसी परिवार में एक ग्यारह साल का बच्चा जिसका नाम Charles Brewster Ames था, उसकी मौत हो जाती है। उसके बाद उसे भी एक लेड के ताबूत में रखकर उसी कब्र में दफनाने के लिए ले जाया जाता है और जब उस कब्र को खोला जाता है तो लोग फिर से चौंक जाते हैं, क्योंकि इस बार भी सभी ताबूत अपनी जगह से हिले हुए थे। यहाँ तक कि Colonel Thomas Chase का एक सौ नौ किलो वजनी ताबूत भी अपनी जगह पर नहीं था। मगर फिर किसी तरह सभी ताबूतों को अपनी जगह पर रखा गया और फिर पांचवा ताबूत जो कि Charles Brewster Ames का था, उसे भी कब्र में दफनाकर कब्र को बंद कर दिया गया।
अब वहां के लोगों के बीच ये बात धीरे धीरे फैलने लगी। लोगों ने ये मानना शुरू कर दिया कि ये पूरा चेस परिवार ही श्रापित है, क्योंकि जब से Thomas Chase ने ये कब्र खरीदी तभी से एक के बाद एक उनके परिवार के लोग मरते ही जा रहे थे, चाहे वो छोटा हो या बड़ा। कई लोगों ने तो यहाँ तक कहना शुरू कर दिया था कि इन लाशों के ऊपर कोई काला जादू कर रहा है, और अब लोगों ने उस कब्र के आसपास से भी गुजरना बंद कर दिया था। उसके बाद सिर्फ दो महीने ही और गुजरे और नवंबर अठारह सौ सोलह में चेस परिवार के एक और शख्स Samuel Brewster की भी मौत हो गई। उसे भी दफनाने के लिए उसी कब्र में ले जाया गया, मगर इस बार लोगों की भीड़ इकट्ठा हो गई। लोग ये देखना चाहते थे कि इस बार भी उन ताबूतों के साथ कुछ छेड़छाड़ हुई है या नहीं। और जब कब्र को खोला गया तो इस बार भी सभी ताबूत इधर उधर बिखरे पड़े थे। कोई ताबूत कब्र की दीवार से लगकर उल्टा खड़ा था, कोई ताबूत कोने में पड़ा था, तो कोई ताबूत दूसरे ताबूत से लगकर तिरछा पड़ा था। ऐसा लग रहा था जैसे किसी ने इन ताबूतों को उठा उठा कर इधर उधर पटका और फेंका है, क्योंकि वो सभी मेटल के ताबूत थोड़े बहुत डैमेज लग रहे थे। लोगों को ये समझ नहीं आ रहा था कि जिस Thomas Chase के ताबूत को उठाने के लिए आठ लोगों की जरूरत पड़ी थी, उसे कोई कैसे इतनी छोटी सी जगह में उठाकर इधर उधर फेंक सकता था। जो मिसिस Thomasina Goddard का ताबूत था, जो कि इकलौता लकड़ी का ताबूत था, उसकी हालत इतनी बुरी हो गई थी कि वो टूटने लग गया था। इसलिए उस ताबूत को लोहे की तारों से बांधा गया और फिर वापस उसे सही जगह पर रख दिया गया। उसके बाद बाकी के सभी ताबूतों को भी सही से रखा गया और Samuel Brewster के नए ताबूत को भी उन्हीं के साथ रख दिया गया। उसके बाद कई अंग्रेजों ने उस कब्र के अंदर घुसकर अंदर से उसकी जांच पड़ताल की और ये चेक किया कि कहीं इस कब्र में आने का अंदर से कोई और रास्ता तो नहीं है। बाकायदा उन्होंने छैनी और हथौड़े से कब्र की दीवारों को ठोक ठोक कर देखा, पर उन्हें उस कब्र में कोई गड़बड़ नहीं मिली। इसके बाद उन्होंने उस कब्र को उस वजनी पत्थर से बंद कर दिया और इस बार उन्होंने उस पत्थर को सीमेंट से सील भी कर दिया। उसके बाद दो साल और बीत गए। कहते हैं कि इन बीते हुए दो सालों में जो भी इंसान उस कब्र के पास से गुजरा, उसे कब्र के अंदर से अजीब और भयानक आवाज़ें सुनाई देती थी और कोई भी शख्स अंधेरा होने के बाद उस कब्रिस्तान के आसपास भटकता भी नहीं था। कई लोगों ने बताया कि जब वो अपने घोड़े पर बैठकर वहां से गुजरे तो उनका घोड़ा उस कब्र के पास जाकर रुक जाता था और घोड़े के मुंह से झाग निकलने लगता था। धीरे धीरे ये बात पूरे Barbados में फैल गई और क्योंकि उस वक्त वहां पर अंग्रेजों का शासन था, इसलिए ये बात बड़े अंग्रेजी अफसरों तक भी पहुंची और उन्हें भी इस घटना ने बहुत चौंकाया। इन दो सालों के बाद जब जुलाई अठारह सौ उन्नीस में Thomasina Clark नाम की एक और औरत का ताबूत उस कब्र में दफनाने के लिए लाया गया, तो Barbados के गवर्नर Lord Combermere खुद अपनी इन्वेस्टिगेशन टीम के साथ ये देखने पहुंचे कि इस बात में कितनी सच्चाई है।
उसके बाद जब उस कब्र को खोला गया तो इस बार उन छह ताबूतों में से पांच ताबूत इधर उधर बिखरे पड़े थे, मगर उस कब्र में जो इकलौता लकड़ी का ताबूत था, जो कि मिसेस Thomasina Goddard का था और जिसे कि पिछली बार तारों से बांधकर रखा गया था, वो बिल्कुल सही सलामत और अपनी जगह पर मौजूद था। इसके बाद Barbados के गवर्नर Lord Combermere के कहने पर उनके प्रोफेशनल जांचकर्ताओं ने उस कब्र की अंदर और बाहर से अच्छे से जांच पड़ताल की, मगर उन्हें भी उस कब्र में कोई गड़बड़ नहीं मिली। फिर जगह की कमी की वजह से मिसेस Thomasina Goddard के ताबूत को उस कब्र के एक कोने में दीवार से लगाकर रखा गया और बाकी के ताबूतों को उनकी जगह पर वापस रख दिया गया और Thomasina Clark के नए ताबूत को भी उस कब्र में सही से रख दिया गया। उसके बाद Lord Combermere के कहने पर पूरे कब्र की जमीन पर रेत बिछा दिया गया ताकि अगर कोई भी शख्स इस कब्र में दाखिल हो तो उसके पैरों के निशान रेत पर आ जाए। फिर कब्र को पत्थर से बंद कर दिया गया और दोबारा से उस पत्थर को सीमेंट से सील कर दिया गया। इस बार गवर्नर Lord Combermere ने उस सीमेंट के ऊपर अपनी ऑफिशियल मोहर भी लगा दी ताकि अगर कोई भी उस सीमेंट को हटाने की कोशिश करे तो पता चल जाए। अब वहां के लोग उस कब्र के दोबारा खुलने का इंतजार करने लगे और इसके नौ महीने बाद अप्रैल अठारह सौ बीस में Barbados के गवर्नर Lord Combermere एक बार फिर अपने जांचकर्ताओं के साथ उस कब्र के पास पहुंचे और उस कब्र को खोलने के लिए कहा। इस बार इस कब्र को किसी ताबूत को दफनाने के लिए नहीं बल्कि ये साबित करने के लिए खोला जाना था कि ये किसी इंसान का ही काम है और लोगों के अंदर से डर को भी दूर करना था। जिस दिन इस कब्र को खोला जाना था उस दिन वहां हजारों लोगों की भीड़ इकट्ठा हो गई और सभी ये जानना चाहते थे कि इस बार उस कब्र में क्या हुआ है। उसके बाद पहले तो ये चेक किया गया कि जो मोहर गवर्नर ने सीमेंट के ऊपर लगाई थी वो सही सलामत है या नहीं, तो वो मोहर बिल्कुल सही सलामत थी। इसके बाद उस सीमेंट की सील को तोड़ा गया और फिर उस पाँच सौ किलो के पत्थर को हटाकर जब जांच करने के लिए अंग्रेजी अफसर उस कब्र में घुसे तो उन्हें कब्र में बिछाई गई रेत के ऊपर कोई निशान नहीं मिला, मगर कब्र के अंदर दफन सभी ताबूत अपनी पुरानी जगह पर मौजूद ही नहीं थे। कोई उल्टा पड़ा था, कोई दीवार से लगकर उल्टा खड़ा था, तो कोई दूसरे कोने में पड़ा था। ये देखने के बाद अब सभी लोगों को यकीन हो गया कि ये किसी इंसान का नहीं बल्कि ऊपरी शक्ति का काम है। उसके बाद उस कब्र में जितने भी ताबूत मौजूद थे सभी को वापस बाहर निकालकर कहीं और दफना दिया गया और उस कब्र को हमेशा के लिए बंद कर दिया गया। धीरे धीरे जब कुछ और वक्त गुजरा तो एक कहानी सामने आई और उस कहानी में पता चला कि Colonel Thomas Chase की जो बड़ी बेटी थी Dorcas Chase, जिसे कि Thomas Chase से पहले उस कब्र में दफनाया गया था, उसकी मौत इसलिए हुई क्योंकि Thomas Chase अपनी बेटी Dorcas Chase को बहुत मारते और पीटते थे और उसके ऊपर भी अपने गुलामों के जैसे अत्याचार करते थे। कई जगह तो ये भी कहा गया कि Thomas Chase अपनी बेटी का शारीरिक शोषण भी करते थे, जिसकी वजह से Dorcas Chase ने खाना पीना बंद कर दिया था और उसकी मौत हो गई। और क्योंकि Dorcas Chase की मौत नेचुरल नहीं थी और वक्त से पहले ही एक तरह से उसने अपने आप को भूखा रखकर खुद अपनी जान ली थी, इसलिए जब जुलाई अठारह सौ बारह में उसे कब्र में दफनाया गया तो उसी की आत्मा ये सब करती थी।
ये कहानी इसलिए भी मशहूर हुई क्योंकि Dorcas Chase के ताबूत को दफनाने से पहले उस कब्र के अंदर सब कुछ बिल्कुल ठीक था, मगर जब से Dorcas Chase का ताबूत उस कब्र में दफनाया गया तभी से ये सभी रहस्यमय घटनाएं शुरू हो गई थी। तब से लेकर आज तक दो सौ साल से भी ज़्यादा हो चुके हैं और इस दौरान कई जांचकर्ता उस कब्र की जांच कर चुके हैं। और क्योंकि जो मॉडर्न लोग और खोज करता है वो भूत प्रेत या आत्माओं पर विश्वास नहीं करते, इसलिए उन्होंने उस कब्र में जो कुछ भी हुआ उसकी दो थ्योरी दी। पहली थ्योरी ये कि उस कब्र में जो कुछ भी हुआ वो भूकंप के झटकों की वजह से हुआ, मगर इस थ्योरी को इसलिए नकार दिया गया कि अगर यह सब भूकंप के झटकों की वजह से हुआ होता तो उस कब्रिस्तान में जितने भी ऐसे कब्र थे सभी के साथ ऐसा होता, पर उस कब्रिस्तान के सभी कब्र बिल्कुल सही सलामत थे। दूसरी थ्योरी ये आई कि उस कब्र में बारिश का पानी भर जाने की वजह से यह सब हुआ। इस पानी वाली थ्योरी में थोड़ा दम था क्योंकि Barbados में बहुत बारिश होती है, मगर इसमें दिक्कत ये थी कि जो ताबूत उस कब्र में मौजूद थे उनमें से अगर एक ताबूत को छोड़ दिया जाए तो बाकी के सभी ताबूत लेड यानी मेटल के थे और मेटल के ताबूत पानी में नहीं तैर सकते थे। उनमें से एक ताबूत जो कि Colonel Thomas Chase का था वो तो सौ किलो से भी ऊपर का था और उसे पानी पर तैरने के लिए बहुत सारे पानी की ज़रूरत होती। एक बार को अगर ये मान भी लिया जाए कि ये सभी ताबूत पानी की वजह से ही इधर उधर हुए तो उनकी हालत बिल्कुल अलग होती। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि उन ताबूतों में से कोई दीवार से लगकर खड़ा था तो कोई तिरछा पड़ा था। इसके अलावा वो सभी ताबूत टूट फूट भी गए थे और अगर पानी की वजह से ऐसा हुआ होता तो वो ताबूत डैमेज नहीं होते और ऐसे उल्टे पुल्टे नहीं पड़े होते, बल्कि वो सभी ताबूत पानी की वजह से बस ऊपर जाते और फिर वापस नीचे आ जाते। इसलिए इस पानी वाली थ्योरी को भी खारिज कर दिया गया। आज दो सौ साल बाद भी वो कब्र Barbados के क्राइस्ट चर्च के कब्रिस्तान में मौजूद है और जिन जिन लोगों को उस कब्र में दफनाया गया सभी के रिकॉर्ड्स आज भी चर्च की बुक में दर्ज है। उस घटना के बाद आज तक ना तो किसी ने उस कब्र को दोबारा खरीदा और ना ही किसी और ने उसके अंदर किसी को दफनाया। इस कब्र को देखने आज भी बहुत से लोग वहां पहुंचते हैं, मगर उस कब्र में जो कुछ भी हुआ वो पानी की वजह से हुआ, भूकंप की वजह से हुआ या फिर क्या सच में वो सब Dorcas Chase की आत्मा ने ही किया, इसका सच आज तक किसी को नहीं पता। तो ये थी कहानी Barbados के एक रहस्यमय कब्र the chase vault की। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को मेरी जानकारी पसंद आई होगी। आप चाहें तो मुझे Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं और आप अपनी बात इस मेल आईडी पर मुझे मेल भी कर सकते हैं। मैं आपसे मिलूंगा अगली कहानी में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Thank you very much.